सूर्यो पासना का अनुपमलोग पर्व जिसे छट पूजा डाला छट के नाम से हम जानते हैं कार्थिक शुक्ल पक्ष सष्टी को यहाँ पर्व मनाया जाता है मुख्य रूप से बिहार, जारखंड, उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्से नेपाल के तराइक शित्रों में यहाँ पर्व मनाया जाता है परंतु अब यहाँ बिस्तित रूप लेकर पूरे भारत योम भारत से बाहर बिदेशों तक पहुँच गया है कहा जाता है कि यहाँ बिहारी लोगों का अवरत है, उनकी संस्कृती है परंतु अब ऐसा नहीं है, यहाँ संस्कृती बिहार से निकल कर पूरे संसार में ब्याप्त हो चुकी है और यहाँ भारती इता योम सनातन संस्कृत की सूचक है बिहार में इस पर्व को इसलाम सहित अन्य धर्म के लोगों के द्वारा भी मनाते हुए आप देख सकते हैं छट पूजा, भगवान सूर्य, उशा, प्रत्यूशा, प्रकिर्ती, जल, वायू और सश्टी भगवती को समर्पित है इस पर्ववरत के नियम कठोर हैं और चार दिन परियंत मनाए जाते हैं इसमें पवित्र अशनान, निरा जलबरत, उपवास, लंबे समय तक पानी में खड़े रहना बड़े बड़े प्रसाद के बरतनादि सामिल हैं आज की इस विडियो में छट पूजा की विशेस्ता, मानिता, महत्ता तथा उपयोगिता के विशे में सारी जानकारी लेकर मैं काशी से शतिश चंद्रपांडे आचारिकत से पुपस्थित हूँ आपका हार्दिक स्वागत है यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि हम इसी तरह ब्रत, अनुष्ठान, पूजा, कथा, जोतिस की विडियो प्रामाडिक रूप से लाते रहते हैं आईए बिना बिलंब के भगवान सूरी पूजा की इस अद्भुद विडियो का प्रारम्प करते हैं मानता है कि देव माता अधित ने प्रथम बार सूरी पूजा की थी एक कथा के अंस्वार प्रथम देवासुर संग्राम जब देवतागण अशुरों से हार गए तब देव माता अधित ने तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति के लिए भगवान सूरी मंदिर में भगवती सष्ठी देवी की आरातना की थी सष्ठी मैया ने प्रसन्न होकर उन्हें सरभगुन संपन्न तेजस्वी पुत्र होने का वरदान दिया था उन्हीं अधित के पुत्र त्रदेव रूप भगवान अधित हुए जिन्होंने देवताओं को अशुरों पर विजय दिलाई कहते हैं उसी समय से भगवती सष्ठी देवी योम सूर की उपासना प्रचलित हुई चठ सब्द सष्ठी का उपभरंस है कार्तिक शुकलपक्ष सष्ठी को यावरत किया जाता है कार्तिक मास के समस्त ब्रत योम पर्वों की तिथी महूर्त देखने के लिए आई बटन योम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वीडियो देखना मद भूलेगा चठ परत पूरे परिवार की मंगल कामना के लिए योम प्रकृत की रक्षा के लिए मनाये जाता है यहाँ पूजा गंगा स्थान जला से नदी तालाबाद के किनारे संपन की जाती है चठ पूजा के संबंध में बहुत सी कथाएं प्रचलित हैं एक कथा के अनुसार जब पांडो अपना समस्त राजपाट जुए में हार गए तब स्री कृष्ण द्वारा बताए जाने पर द्रोपदी ने छट प्रत को किया था इस प्रत के प्रभाव से पांडों को उनका राजपाट वापस मिल गया था लोक परंपरा के अनुसार सूर्य और सश्ठी देवी का संबंध भाई और बहन का है चट प्रत चार दिनों का प्रभ है भाईया दूज के तीसरे दिन यहां ब्रत प्रारंब होता है और पहले दिन सेधा नमक घी से बने हुए अरवा चावल और कद्दू की सबजी प्रशाद रूप में ली जाती है अगले दिन से उप्वास प्रारंब हो जाते हैं ब्रती दिन भर अन नजल त्याग कर शाम को खीर बना कर पूजा के उपरांत प्रशाद गरहन करते हैं जिसे खरना कहते हैं तीसरे दिन डूबती हुए सूर को अरग जल दूद आद अरपन करते हैं और अन्तिम दिन उगते हुए सूर को अरग देते हैं पूजा में पवित्रता का पूरा ध्यान रखा जाता है लहसुन प्याज बर्जित रहता है गेहू बिनकर धोकर पिशाया जाता है उसी आटे से प्रशाद बनाये जाते हैं कपूर से होने वाले साथ चमतकारिक लाब की हमारी वीडियो आप देखना मत भूलेगा आपको लिंक आई बटन और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी छट पूजा के पहले दिन को नहाय खाय के नाम से जाना जाता है इसे कार्थिक शुकल चतुर्थी को करते हैं इस दिन घर की साफसफाई ब्रती अपने नजदी किस्त जलासे के पास साफसफाई घाट निर्माण करके नदी जलासे में अस्नान करते हैं शारीरिक रूप से स्वक्ष होना भी जरूरी है नाखोनों गेरा काड़ कर ब्रत धारण करने के लिए तयार हो जाते हैं इस दिन सिर्फ एक्स में भोजन ब्रती लोग करते हैं भोजन में कदू की सबजी लोकी की सबजी मुंग चना दाल अरवा चावल का उपियोग होता है भोजन को कांसे या मिट्टी के बरतन में पकाने का भी विधान है भोजन सर्ब प्रतम ब्रती करते हैं फिर परिवार के सदस भोजन कराण करते हैं छट पूजा के दूसरे दिन को खरना या लोहंडा के नाम से जाना जाता है यहां कार्तिक शुकल पक्ष पंचमी को मनाया जाता है इस दिन ब्रती पूरे दिन उपवास करते हैं अन्द के साथ जलका भी त्याग करते हैं शाम को चावल गुड और गन्ने के रसका प्रयोग कर के खीर अर्थात बखीर बनाई जाती है इसे भोग लगा कर एकांत में रहकर इस प्रशाद को ब्रती ग्रहन करते हैं ब्रती के प्रशाद ग्रहन करने के बाद सभी परिवार जनों मित्रों रिस्तेदारों को खीर रोटी का प्रशाद खिलाते हैं इस संपूर्ण प्रक्रि जाना जाना जाता है यहां कार्तिक शुक्ल सस्थी को मनाया जाता है पूरे दिन सभी लोग पूजा की तैयारी करते हैं खेकुआ प्रशाद का निर्मार किया जाता है चावल के लड्डू, कचवनिया भी बनाई जाते हैं छट पूजा का सारा प्रशाद बांस की डलिया टोकरी जिसे दौरा कहा जाता है में रखकर फल, फूल, गन्ना, शाम को नारियल, पाँच फल, पूजा का सामान सब कुछ दौरा में रखकर पूरुस बर्ग अपने सिर से उपर उठा कर उसे छट पूजा घार तक ले जाते हैं महिलाएं छट मईया के घित भी गाती हैं जलासया नदी के किनारे जो छट मईया का निर्मित चवरा होता है उसकी पूजा करती हैं सूरियास्त से कुछ समय पहले ही सूरिद्यों की पूजा के लिए सारा सामान लेकर जल में पस्चिम मुकर के खड़े होकर डूबते हुए सूरि को अस्ता चलगामी सूरि को अर्ग दे कर पांच परिक्रमा करते हैं प्रशाद में कार्थिक मास में उत्पन्न सभी फल फूल सामिल किये जाते हैं कंदमूल, सबजी, फल, मसाले, अन्न, गन्न, ओल, अर्थात, सूरं, हल्दी, नारियल, बड़ा, नीबू, केला को प्रशाद रूप में अर्पन किया जाता है इसमें सबसे महत्पूर्ण अन्न के राओ के दाने भी होते हैं जो टोकरी में लाय तो जाते हैं परन्तु सांध अर्ग में इनका प्रयोग नहीं होता, इनका प्रयोग दूसरे दिन उगते सूर्य के अर्ग में किया जाता है चोथे दिन सब्तमी को उधी इमान सूरी को अर्ग दिया जाता है सूर्योदे से पूर्ब ब्रती घाट पर आ जाते हैं इस समय जल में पूरब मुख खड़े होकर सूर्योपासना करते हुए उगते सूरी को अर्ग देते हैं इसके बाद घाट की पूजा करके ब्रती घर को ल मद्ध में चट ब्रत है जो की महिलाओं द्वारा की जाने वाली कठिन तपस्या है कुछ पुरुस भर्ग भी इस ब्रत को करते हैं ब्रती महिलाओं को परवयतिन कहा जाता है ब्रती उपवास जमीन पर कंबल चद्दर पर श्रयन आदिक ठोर तब करते हैं धन धान्य सुक्सम मृद्धी और विशेसकर कुल बृद्धी, संतान बृद्धी उत्र पौत्र की बृद्धी के लिए यह ब्रत किया जाता है चहत्पर्व मूल रूप से सूर्य उपासना का परव है हिंदू सनातन धर्म में सुर्य को प्राणि मात्र की आत्मा कहा गया है सूर्य आत्मा जगत अस्तस्तु खश्चो ये जागरित यो मूर्त रूप में ब्याप्त हैं प्रत्यक्ष देवता हैं उनकी सक्तियों के मुख स्रोत के रूप में उनकी पत्नी उशा और प्रत्यूशा हैं छटपर्व में दोनों की समान रूप से पूजा होती है प्राता काल सूरी की पहली किरण उसा युम सायंकाल की किरण प्रत्यूसा को पूजन युम अर्ग देकर नमन किया जाता है सूरी पूजा आधिकाल से हमारे यहां की जाती रही है पौराणिक मनता के अनुसार लंका बिजय के लिए जाते हुए भगवान राम ने सूरी की उपासना की थी तथा अजुद्या लोटने के बाद राम राज स्थापना के समय भगवान राम और भगोती सीता ने भी सूरी उपासना की थी महाभारत काल में कुंती द्वारा सूरी पूजा कर करण को संतान रूप में पाया जाना तथा आगे करण द्वारा निरंतर सूरी की उपासना किया जाना प्रशिद्ध है अन्य पौरानिक कथा के अनुसार राजा प्रीबद को जब कोई संतान नहीं उत्पन्ध हो रही थी तब महर्शिकस्प द्वारा पुत्रेष्ट जग्य करना पड़ा उनकी पतनी मालिनी को यग्य का चरू खिलाया गया जिससे मालिनी को पुत्र तो उत्पन्ध हुआ परं अन्ससे उत्पन्ध हुई हूँ मैं सष्ठी हूँ राजा प्रीबद ने सष्ठी देवी की आरातना की जिससे उन्हें पुत्र की प्राप्ती हुई इस तरह से हमारे भारत बर्ष में देव उपासना और उनसे कल्यान का मार्ग प्राप्त करने की आदि परंपरा रही है सष अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार जैविश्वनात